आज हम लोग आ रहे हैं बात कर रहे हैं इसके उपर टैक्सेशन आफ को आपरेटिव सोसाइटी के उपर राइट सो टैक्सेशन आफ को आप सभी लोगों का स्वागत है मैंने आज टैक्सेशन आफ को आपरेटिव सोसाइटी जान मुझ के रखा मैंने कोई बड़ा टॉपिक नहीं उठाया उसका रीजन ये था कि अपन लोगों ने लास्ट पीजी बीपी किया था और पीजी बीपी के हम लोगों ने ये टॉपिक उठाया है बहुत जादा लिंदी निया बहुत छोटा सा है पर हां इसके उपर क्वेशन आए वे हैं मैं आपको दिखाता हूं ये जो नोट्स मैं यूज करा हूं इस आर वी स्मार्ट्स ये फाइनल नोट्स इस वीडियो जो मैं अभी आप से अग्षाईरो इस वीडियो इस अप्लिकेबल फार पर्फस अफ C.A.F.I.N.C.A.F.I.N.A.F.I.N.A.L.A.L.C.E.S.P.E.S.P.E.S.P.E.S.P.E.S.P.E.S.P.E.S.P.E.S.P.E.S.P.E.S.P.E.S.P.E.S.P.E.S.P.E.S.P.E.S.P.E.S.P.E.S.P.E.S.P.E.S.P.E.S.P.E.S.P.E.S. last question November 2016 चाया, मुझे ऐसा लगता है, हो सकता है institute ऐसे जो छोटे-छोटे topics है इस बार, ऐसे छोटे-छोटे topics को, you know, MCQ के लिए उठा ले और इन में से 2 माग का 1 MCQ पूछ ले, तो I think ये topic उस point of view से relevant हो जाता है, और मेरे आप से hardly 45 minutes लगेंगे इस topic को आपको मेरे साथ फटा- फटा-फट recall करने के लिए, में भी उससे कम आपको लग जाए इस topic को फटा-फट recall करने के लिए, इतना सा वीडियो आप देख लोगे, आपको कुछ भी देखने की ज़रत नहीं है, ये वीडियो देखने से पहले आपके पास किसी भी teacher की book हो सकती है, वी smart का बस एक छोटा चालू है, IDT का, right, live का मतलब है, virtually जो live present है, उसमें चालू है, जै सर, FR के साथ मदद कर रहे है, AMA के साथ दर्शन चंडालिया सर, मदद कर रहे है, so we are continuously there and again back to back giving something or the others for the purpose of student, ये topic old syllabus वालों को और new syllabus वालों को है, CMA वाले students को ये topic बहुत जादा पूछा जाता है, yes or no, CMA वा you know, अब MCQ point of users थोड़ा जादा बेटर है, तो चलिए स्टार्ट करते है, taxation of cooperative society, right, okay, taxation of cooperative society, सबसे पहले एक दम zero से चलते है, cooperative society को person की definition में कहीं डूणने की बात करते है, जब section 2, subsection 31 देखेंगे, तो individual, HUF, firm, company, AOP, BY, local authority, AJP, cooperative society तो कहीं दिखता ही नहीं, तो cooperative society का classification किदर हो रहा है, right, cooperative society का classification in the head, AOP, BY, या तो AJP किया जाएगा, हाला कि cooperative taxation के जो rates है, यह अलग है, इन्हें AOP, BY के tax rates न लगके, इनके उपर एक separate rates of tax है, वो cover किये जाते है, ऐसा इसलिए भी है, क्योंकि cooperative society को separately define किया गया है, under the income tax act, yes, जब आप income tax bear act में जाएंगे, section 2, subsection 19, section 2, subsection 19, करता है, क्या होती है cooperative society, cooperative society, cooperative society means a cooperative society which is registered under the cooperative society act 1912, 1912 के अंदर में cooperative society का act आया था, आप उसके साथ registered होने ही चाहिए थे, over the period of time सबसे पहले law में सिर्फ इतना ही लिखा था, पर यहाँ पे other cooperative society भी है, मैं आपको थोड़ा सा और basics में जाता हूँ, cooperative society दो तरह से registered होती है, एक national level पर registered होती है और कुछ cooperative society state level पर registered होती है, जैसे बंबे cooperative society act, यह महाराष्टर का एक अपना खुत का act है जो cooperative society को registered करता है, mainly यह जो cooperative business है, आपको सबसे ज़्यादा केरला में, गुजरात में और महाराष्टर में देखने को मिलता है, क्योंकि यहाँ पे cooperative business बहुत ज़्यादा ह है, तो यहाँ बहुत ज़्यादा आपको देखने को मिलेगा यह business, राइट, अच्छा जी सर, आगे बड़ते है, जब हम cooperative societies की बात करते हैं, cooperative societies की बात करते हैं, person के definition में इसे या तो AOP-BY, या तो AJP के अंदर में classify किया जाएगा, हलाक इनके taxes totally अलग है, वो इसलिए भी क्य कि इनको separate definition मिले है, section 2, subsection 19 के अंदर में, so cooperative society means a cooperative society which is registered under the cooperative society act 1912, और over the period of time, इसे state cooperative society में जो registered है, उनके लिए भी extend कर दिया गया, and hence law में word include किया गया, other cooperative society which is registered under the other act, तो जब अब 2.19 की definition पढ़ोगे, इसमें से वो cooperative society निया आती, जो cooperative society act 1912 के अंदर registered है, बलकि other जो state cooperative society registered है, उसके अंदर में भी cover होता है, हो सकता है institute आपको ये MCQ बोल करके पूछ ले, so सबसे पहले point को देखेगा, और हम इसको इतना detail में इसलिए पढ़ रहा है, because मैं आपको वापस याद दिरा दू, मेरा formula बढ़ा simple है, पढ़ो तो हद कर दो, वरना program रद कर दो, तो cooperative society means a cooperative society registered under the cooperative society act 1912, और कई सालो बाद जब इसमें amendment लाया गया, under any other law, यहा under any other law मतलब जो state laws बने वे है, जैसे महराष्टा cooperative society regulation, अर्याना cooperative society regulation, गुजरात cooperative society regulations, इसके अंदर जो बने वे हैं वो, अब जैसे अगर आप India के कुछ famous cooperative society के नाम देखेंगे, तो सबसे पहला ही नाम आपको सबसे बड़ी company का मिलेगा Amul, Amul एक बहुत बड़ा cooperative society इंडिया के अंदर में, दूसरा IFCO, IFFCO, जितने भी agriculturalist है, farmers है, उनके लिए बहुत जादा focus करता है, इसको fertilizers बनाने में और इसके implement supply करने में, अगर आप IFCO की बात करें, तो IFCO actually plant and machinery भी supply करता है, disposal of labors भी provide करता है और ऐसे कई sectors के अंदर में engage है, वही अगर आप Amul देखें तो, you know, milk, oil, seeds and other products के अंदर में engage है, so cooperative society इन आपका concept लाया है, क्योंकि उसके पीछे एक बहुत important point था, जब, you know, individual or partnership firm या company देखें, तो इनमें exploitations बहुत जादा होते थे और इसी के लिए cooperative societies लाया गया, अब इस बताया होगा कि Companies Act के अंदर में producer नाम की company है, तो ज़रूरी नहीं आपको cooperative के अंदर ही govern होना है, अगर आप company form में आके same काम करना चाहते हैं, तो आप section 8 company है, section 25 company इसे earlier कहा जाता था, producer company नाम से भी आ सकते हैं, और finance act 2019 ने producer company के लिए similar एक और section लेके आया है, 80 PA, तो अगर 80 PA के अंदर लेंगे, so मैं damn sure हूँ, आपने 80 PA पढ़ा होगा और नहीं पढ़ा होगा, तो please June 20 के लिए इसे पढ़ दीजे, क्योंकि ये amendment है, इसके अंदर में, आईए आगे बढ़ते हैं, Sir, so cooperative society means any cooperative society which is registered under the cooperative society act, or any other law, यहाँ any other law का मतलब है, जो state laws बनाए वे cooperative society के लिए, majorly cooperative societies के लिए, deductions होता है, deduction है, ATP का, ATP, yes, ध्यान से सुनिए, ATP, यही अगर producer company रही, ATP है, ATP कहता है, 100%, ATP कहता है, 100% deduction allowed है, deduction, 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 deduction का मतलब होता है, from chapter 6, chapter 6 के अंदर से deduction मिलेगा, मतलब gross total income में से इसको deduction मिलेगा, और यह deduction ATP के अंदर मिलेगा, कुछ cooperative societies को, let me clarify you, we are talking about cooperative society, we are not talking about cooperative banks, section ATP is not applicable to cooperative bank, again I repeat, section ATP is not applicable to cooperative bank, जिसका मतलब है, यह जो chapter हम पढ़ रहे हैं, यह cooperative banks के लिए applicable नहीं है, यह cooperative banks के लिए applicable नहीं है, हला कि एक issue था, issue में आपको बताता हूँ, जब ATP लाया गया, इसे cooperative banks के लिए apply नहीं किया गया, लेकिन, जो district level है, rural levels है, right, यहाँ पे एक problem देखी जाती थी, problem यह होती थी, जना story सुनिया, आपको मजा जाएगा, problem यह होती थी, कि, you know, जमीनदार होते, छोटे-छोटे गाओं में, अगर आप देखोगे, छोटे गाओं में, कजबों में, यहाँ पे जमीनदार होते हैं, और जमीनदार क्या करते थ लोन देते थे किसानों को और किसानों को हाई रेट पे लोन देने के कारण इनका exploitations होता था और इसी के लिए इन जगव पे primary credit cooperative society बनी या rural credit cooperative society बनी so this section is applicable to cooperative society including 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 primary agriculture cooperative society and rural agricultural cooperative society but excluding cooperative bank तो generally cooperative bank पे ये section applicable नहीं है पर primary credit society और rural advances के लिए इसे लाया गया और ATP ये लोग अप claim कर सकते हैं so check किजेगा deduction under section ATP is applicable to cooperative society however deduction is not applicable to cooperative society other than other than मतलब ये दो included है primary agriculture credit society primary agriculture and rural development banks that means a society having an area of operation confined to a taluk and principal object is to provide long term credit for agriculture and rural development right so technically sum up करते हैं first of all किस किस को ये section applicable है ATP का section cooperative societies को applicable है primary credit so cooperative societies को applicable है rural credit societies को applicable है cooperative banks को applicable नहीं है बाकि सब cooperative इसके अंदर में cover हो गई कितना deduction मिलेगा क्योंकि हम बात कर रहे थे deduction from gross total income कितना deduction मिलेगा deduction under ATP के अंदर में hundred percent दिया कितना hundred percent जितना कमारी है बाकि cooperative society hundred percent deduction हम देंगे कितना जरा चेक किजेगा deduction कितना दिया hundred percent deduction चल भी अलावड from profit किस बात क्या क्या profit यह अगर इन्ने loss आ जाए तो अगर इन्ने loss आ जाता है तब तो deduction लेने का कोई सवाल ही ने उठता hence profit से deduction दिया activities क्या होनी ची इन cooperative society की चेक कीजे credit facility to its member except cooperative bank cooperative bank पर तो यह section यह applicable नहीं है अब जरा समझेगा अगर अपने members को credit facility देती है और उनसे interest income कमाती है तो यह interest income का deduction cooperative society को मिल सकता है provided credit किसको देना चाहिए member इसलिए अगर आप देखेंगे आप अपने गाउं में city में शेहर में जहां कहीं भी है अगर कोई आपका client होगा आपका client कोई credit cooperative से कोई credit लेता होगा तो देखते होंगे आप यूनों वहाँ क्या करते है cooperative के managers वहाँ सबसे पहले इने members बनाया जाता है अगर आपने आर्टिकल चिप में देखा होगा हम इने सबसे पहले क्या बनाते है members बनाते है और members बना के ही हम क्या करते है इने loan देते है इसका objective यह होता है क्योंकि cooperative जब interest collect करती है उसका क्या ले लेती है deduction hence loan देने से पहले वह इने क्या बना देती है member बनाने की procedure पूरी करती है next cottage industry generally cottage industry किसे कहा जाता है generally cottage industry छोटे villages के अंदर में जो घर पे बनाने घर पे बनाई गई कोई products होते है उनके अंदर में जैसे केरला के अंदर में देखा जाए आप साउथ के अंदर में देखा जाए तो वो लोग साड़ी या कपड़े घर के अंदर में बनाते हैं उसी तरह से sanitary pads बनते हैं आपने legit paper नाम का सुना होगा बेरहाल वो अभी तो company में convert हो गई पर legit paper या छोटे महिला उद्द्योग को हम लोग cottage industry का नाम दे देते हैं और इनको कोई अगर income आरी होगी तो ये cottage industry की income ATP के अंदर में deduction बोलके अला होगा next marketing of agriculture produce grown bites member ifco IFFCO क्या करता है members को fertilizer में तो help करता ही करता है साथ साथ में क्या करता है member को बोलता है आप product बना के लाइए और हम इसे बेचेंगे इसका फाइदा क्या होता है मैं आपको बताता हूँ फाइदा क्या बनता है इसका किसान क्या करता है अपने जैसे अप पूने में है पूने में market yard है market yard के अंदर भी cooperative society बने है और आपके याँ city के अंदर में जहां पे भी यह होगा क्या बोलते है सब्जी मंडी होगी वहाँ पे यह जरूर होगा cooperative क्या करते हैं जर्द समझे farmer से अगर आलू खरीदना है let's say lace company को तो यह बहुत सस्ते दामों पे खरीदते है farmers इतना negotiate नहीं कर पाते यही cooperative society role में आता है cooperative society क्या करता है farmer से बोलता है हम आप हमारे member बन जाओ आप हमें आलू दो हम company के साथ एक better rate में negotiate करेंगे और ऐसे case में हो क्या करते है जो members ने हो गया उसकी marketing करते है अलग-अलग लोगों को जाके देते है और क्या करते है huge profit लेकर के आते है जो maybe अकेला farmer नहीं कर पाता होगा so collectively क्या किया जाता है marketing किया जाता है agriculture produce से ऐसी marketing करके income का model क्या होगा cooperative का अब्यसी बात है जब farmer को आप उसका product बिकवा के दे रहे हो तो एक small commission आप रखते हो यह commission आपकी income हो गई which is eligible under section 80p as a deduction next collective disposal of its labor to its member collective disposal of labor sir collective disposal of labor यह भी क्या होता है एक बहुत important काम होता है cooperative society का किस तरीके से किया जाता है अब देखिए कई बार क्या होता है companies agricultural activity के अंदर में involved होती है companies क्या होती है agricultural activities के अंदर involved होती है अब company का कोई लिखा पड़ा आदमी है जिसको बहुत ज़ादा जिसने education लिया होगा या जिसको खेती की समझ नहीं होगी वो आदमी तो खेतों पे जाएगा नी so अब company अगर कोई land बाय करती है तो ऐसे cases में उसको labor लगेंगे उसे उगाने के लिए उसे process करने के लिए यहाँ पे you know labor भी लाके देने का common काम करता है cooperative society करता है और इससे कोई income या commission earn की गई होगी वो भी क्या की जाती है taxable की जाती है fishing and allied activity यह एक बहुत important होता है generally यह cooperative society वहाँ दिखती है जहाँ पे port हो जैसे मुंबई के अंदर आप देखोगे कॉलकाता के अंदर आप देखोगे केरला के अंदर में वाईजाग विशाका पतनम देखोगे जहाँ पे majorly ports है वहाँ पे fishing and allied activity fishing and allied activity मतलब fishing से related allied activity के लिए भी क्या किया जाता है cooperative बनाई जाती है कोई एक छोटा you know छोटे boat वाला जो मचली पकड़ के ला रहा है maybe वो इतना अच्छे से negotiate ना कर सके तो वो ला करके क्या करता है अपने cooperative को दे देता और cooperative क्या करता है फिर negotiate करता है अलग-अलग hotels के साथ में भी जो अब देखे ताज hotels होगी है जितनी भी five star hotel होती होगी यहाँ पर non wage के लिए इनको क्या जरूरी हो जाता होगा किसी ना किसी एक व्यक्ती से deal करना बहुत जरूरी हो जाता होगा जो इन्हें supply करे और वो individuals के पास तो जा नहीं सकते होंगे तो ऐसे hotel वाले cooperative है कि आप हमें ला करके दो और cooperative ऐसे छोटे-छोटे लोगों से क्या करता है बाई करता है और यहाँ पर एक commission कमाता है ऐसी कोई cooperative society होगी जो fishing and allied activity के अंदर में होगी तो इसका income क्या किया गया है ATP के अंदर में हटाया गया है next processing without the aid of power agriculture produce of its member कई product ऐसे होते हैं जिनके अंदर में आपको इसकी जरौत नहीं होती power की जरौत नहीं होती technically right ऐसी जगव पर अगर आप engage है और इसमें से भी कोई income earned कर रहे हैं कोई cooperative इसमें से भी income earned कर रहा है इसका reduction ATP में मिलेगा purchase of agricultural implement seeds, livestock and other agriculture article for the purpose of supplying damage to its member amul, mother dairy क्या काम कर रहे हैं यही काम कर रहे हैं mother dairy तो खहर भी company form में आगई इनके cooperatives भी है so purchase करते हैं कोई agricultural implements देखें मैं आपको बताता हो होता कि john deere company right might be john deere company अगर एक normal किसान john deere company में जाएगा might be उसको tractor जो हो वो MRP पर मिले और कोई discount ना मिले ऐसे case में क्या होता है cooperative society जाता है negotiate करने के लिए वो सबसे पहले देखता है किन-किन members को क्या जरूरी है, tractors जरूरी है वो क्या करता है, john deere john deere से negotiate करता है maybe 20% 30% price से कम में bulk buy करता है और bulk buy करके एक कम rate के अंदर में अपने members को provide कर देता है और एक small commission earn कर लेता है that's how the revenue model of cooperative works अब ऐसे cases में जितनी income cooperative ने earn किये, from supply of agricultural implements, seeds seeds, कई बार क्या होता है individual farmer जब seeds लेने जाएगा या livestock लेने जाएगा, might be वो इत्य अच्छे से negotiate ना कर पाए ऐसे case में cooperative बीच में आता है income earn करता है और इनको provide करता है और बीच में commission earn करता है so purchase of agriculture implements seeds, livestock, another article for the purpose of supplying them to its member, जब वो member को supply करता है, इससे को income आन हो रही होगी तो ये income 100% deduction allowed है, ATP के अंदर में income, interest or dividend from investment with other cooperative societies, final वालो जड़ा ध्यान देना इस point पे, क्यूंकि इस point पे आपको confirm MCQ बनाएगा confirm है sir, confirm MCQ बनाएगा मैं आपको बताता हूँ किदर और इसको link है 194 A के साथ इसको link करेंगे हम 194 A के साथ ये linking बड़ी जरूर ही है क्यूंकि जब आप ये linking देखोगे examiner आपको देखना इसी link के अंदर में घुमाएगा ठीक है, जरू समझते है एक cooperative maximum time पे क्या करता है, दूसरे cooperative के अंदर में अपनी interest income या other investment income जो रखता है वो रखता है, जैसे मैं आपको बताता हूँ कोई छोटा cooperative society होगा वो बड़े cooperative societies के अंदर में क्या करता है, अपने FDs रखता है अपने savings रखता है और इसके ओपर investment कमाता है, राइट अच्छा जी, अब interest income जो एक cooperative, दूसरे cooperative से कमा रहा है, एक cooperative दूसरे cooperative से जो interest income कमा रहा है, ये interest income भी 100% क्या है, deduction allowed है under ATP मेरी बात को ध्यान से सुने interest और dividend जो कमा रहा है दूसरे cooperative society से वो ATP के अंदर में मान लीजे, इन्होंने कोई bank में रखा और bank से interest आ रहा होगा, ये interest taxable है, क्या बिल्कुल ये interest taxable है क्योंकि उन्होंने क्या कहा है only the income interest dividend from investment with other cooperative society, other cooperative society के साथ जो रखा गया interest income आया है, सिर्फ वो इसके अंदर में आता है मैं सवाल आपके सारे जित्ते भी होंगे क्योंकि मुझे दिख रहा है काफी सवाल है याँपे सवाल जित्ते में होंगे, आप सभी को पता है right so एक cooperative society, दूसरे cooperative society के अंदर में क्या रखता है आपका amount रखता है, वहां से कोई interest आ रहा है that interest is taxable or not, yes that interest is not taxable लेकिन यही एक cooperative ने क्या किया HDFC bank में रख दिया हला कि मैं आपको एक बात बता दू क्योंकि मैंने articleship में cooperative society का का काम किया है मैंने CA बनने के बाद cooperative audits भी किये हैं तो मैं आपको बता दू maximum cases में क्या होता है cooperative अपने bylaws में ही लिख दिता है cooperative का कोई agreement नहीं बनता cooperative का बनता है bylaws जित्ते लोगोंने articleship में cooperative audit किया होगा उनने सबसे पहले क्या किया होगा client को समझने के लिए bylaws पढ़े होगे आप लोगों को समझ रहा होगा client को पढ़ने के लिए सबसे पहले क्या पढ़ा होगा bylaws पढ़ा होगा और ये bylaws के हिसाब से ही उसमें ओ लिख दिया जाता है that we will not keep the deposit in other banks we will keep in cooperative zone उसका एक बहुत बड़ा reason ये भी होता है क्योंकि cooperative से जो आने वाला interest होता है वो क्या होता है ATP में deduction मिल जाता है हलाकि ये depend करता है cooperative कहां register कर रहे हो national registry में या state में हलाकि ऐसा ज़रूरी नहीं है बर maximum bylaws में लिखा ही होता है उसका logic ये होता है क्योंकि उससे आने वाला interest क्या हो जाता है exempt अब मैं जा रहा हूँ यहां से chapter TDS में TDS में 194A 194A बात करता है interest other than on interest on security TDS on interest other than on interest on security right अब ध्यान जा सुनिए मान लीजे cooperative A cooperative B इसने क्या किया अपना deposit cooperative B में रख दिया cooperative B इसे क्या pay कर रहा है interest अब TDS का angle समझते है ये हो गया pair ये हो गया pay ठीक है इधर एक बार देख लो मैं आपको सम्झार देता हूँ फटापट right cooperative A ने cooperative B के अंदर में deposit रखा cooperative B अब क्या pay कर रहा होगा cooperative A को interest पे कर रहा होगा you got this point pair कौन हो गया cooperative B receiver कौन हो गया cooperative A ठीक है अब एक important सवाल मुझे बताईए मान लीजे अगर ये interest मान लीजे अगर ये interest जा रहा होगा specified limits के ऊपर which is given in 194A 40,000, 50,000 या फिर 5,000 या फिर 5,000 in any other case ये अगर limit से जा रहा होगा तो क्या cooperative society TDS deduct करे या ना करे मुझे ये बात बताईए जा अंदर सुनिए cooperative A को जित्ता interest मिल रहा है ये interest 80 P के अंदर में deduction allowed है deduction is always out of taxable income taxable में से deduction मिल रहा है अब B cooperative society जब interest पे करेगा A cooperative society को क्या B cooperative society TDS deduct करे या ना करे ये important point है 194 A का भी ये ये same चीज़ आप 194 A में भी देखेंगे आप जा करके चेक कर लिए आप जो book ले रहे होंगे जिस author की ले रहे होंगे मैं confirm मोलता हूं से 194 A का ये वाला point उसमें लिखा ही लिखा होगा मुझे जल्दी से जवाब बताइए जितने लोग भी live में हैं शेशांग जी कहा रहे हैं येस वो TDS deduct करेगा कोई और दिव्या कहा रहे हैं नहीं TDS deduct नहीं करेगा और कोई जितने लोग देख रहे हैं फटाफट जवाब दो येस swap nail कहा रहे हैं मुझे येस TDS deduct होगा और कोई जल्दी बताओ दो जवाब yes के favor में एक जवाब no के favor में दो जवाब yes के favor में एक जवाब no के favor में any other answer कोई जल्दी से बता दे कोई भी जवाब should not be deducted एक और दिव्या का ही जवाब आया है नहीं ये deduct नहीं करना है मैं final answer बताने जा रहूं औफकोर्स नो, कृष्णा जी कह रहे है, नहीं होना चाहिए, नहीं होना चाहिए, कृष्णा जी कह रहे है, दिव्या कह रही है, नहीं होना चाहिए, एनके कह रहे है, नो, अन्वेश कह रहे है, नो, सरीता जी कह रहे है, नो, पंकच महेश्वरी कह रहे है, येस, आलोग जी कहे रहें नहीं याने maximum जवाब यहाँ पर नहीं के फेवर में आता है ना answer is correct no, no इसके लिए क्योंकि पहली बात तो सामने वाले को उसका deduction मिल रहा है दूसरी बात 194A के exception में जब आप पढ़ेंगे तो वहाँ लिखा है एक cooperative society दूसरे cooperative society को जब क्या पे कर रही है interest पे कर रही है उसे TDS deduct करने की ज़रत नहीं है यही exception 194A में भी लिखा है देखो अब क्या होगा यही बात है आपको institute ऐसे question नहीं पूछेगा cooperative society का deduction कौन से section में आएगा ATP institute ऐसे MCQ नहीं पूछता institute आपको A और B का case study देदेगा और आपको पूछेगा बताओ B के हाथ में क्या होने वाला है और A को क्या tax deduct करना है या नहीं करना है या वाईजर वर्षा जिस तरह से भी हो situation frame करेगा that's how case based MCQ are supposed to be done मेरे MCQ book में इस पर question है check कीजेगा income from letting out go down or warehouse income from letting out go down और warehouse कई cooperative society engage होते है maximum case में ये cooperative society बोल करके बनते है वो अपना go down या warehouse let out करते हैं और उससे को income कमाते हैं मैं आपको बता दू yes इसके ओपर भी deduction है 80P का इसके अलावा इसके अलावा अगर primary supply करती है कोई milk, oil, seed, fruits या vegetable by primary society to federal cooperative government और local authority government और statutory corporation engaged in supply of milk और fruits तो ऐसे cases में क्या किया जाएगा engaged, deduction मिलेगा अब मैं आपको बतातो क्या होगा ये कोरोना के चक्कर में कई volunteers या कई cooperative societies आई होगी जो government को क्या कर रही होगी इस मुश्किल समय के अंदर में seed supply कर रही होगी oil supply कर रही होगी food supply कर रही होगी vegetable supply कर रही होगी कई जो छोटी-छोटी मंडीज है ये government को या local authorities को क्या कर रही होगी provide कर रही होगी for example market yard पूने ने पूने municipal corporation को क्या किया vegetable supply किये fruit supply किये अब इस टाइम पे पूने municipal आप थूड़ा सा practicality में समझे पूने municipal corporation एक-एक farmer को तो ढूणने जाएगा नी वो क्या करेगा market yard cooperative societies को पकड़ेगा बोलेगा मेरे को क्या चीए जितने areas को मैंने corona के अंदर में seal किया है इन सभी जग़ पे मुझे fruits, vegetable या other चीज़े provide करवानी है आप मुझे ये supply करो ये cooperative society milk, fruits, vegetable and other चीज़े क्या करेगा provide करवाएगा पूने municipal corporation that is local authority या पूने एक बहुत बड़ी मंडी होने के कारण क्या होता है ये provide करेंगे महराष्ट्र स्टेट को ऐसे cases में क्या किया जाएगा जितनी income ये कमा रहे है cooperative society इन्हें को special deduction नहीं देने की ज़रूत है already दिया है under section 80 P already दिया है under section 80 P तो उसका ये deduction जरूर मिलेगा अच्छा जी sir अब इसके अलावा जितनी भी cooperative societies है इसके अलावा जितनी भी cooperative societies है इनको अगर कोई income आ रही होगी ये income taxable है पर एक standard deduction दियावा है अगर ये consumer cooperative society है तो 1 lakh रुपीज तक का exemption दियावा है यही अगर other cooperative society है तो 50,000 का एक standard deduction दियावा है सो मान लीजे cooperative societies को कोई और income आ रही होगी इन सब income के अलावा वो income taxable income में count कर ली जाती है और एक standard deduction दिया जाता है अगर consumer cooperative society है तो 1 lakh रुपीज is the standard deduction और income whichever is lower अगर क्या किया गया है other than consumer cooperative society है तो 50,000 का एक standard deduction available करवा करके दिया गया है मतलब ATP में cover नहीं होते तो भी तुमको deduction हम ज़रूर देंगे standard deduction होगा एक लाक या पचास अजार का इसके बाद जो भी income बजगे cooperative society की उसको taxability आता है generally cooperative society या तो AOP-BOI classification में आएगा या AJP classification में आएगा पर इसके tax rate अलग से दिये वे हैं इसके tax rate अलग से दिये वे हैं ये ध्यान से सुनिएगा right first 10,000 the tax rate is 10% मान लिजए cooperative society को एक लाक रुपे इंकम आ रही है जो taxable income है after all deduction and standard deduction ये एक लाक में के पहले 10,000 रुपे 10% से taxable होंगे दूसरे 10,000 रुपे 20% से taxable होंगे and जितना भी balance बचा that is 30,000 का sorry that is total 80,000 का ये पूरा का पूरा taxable हो जाएगा at the rate of 30% पहले 10,000 10% दूसरे 10,000 20% और balance पूरा का पूरा 30% अगर cooperative society की income एक करोड रुपे के उपर जा रही है जो taxable portion है एक करोड रुपे के उपर जा रहा है तो इन्हें सर्चार्ज भी लगेगा at the rate of 12% सर्चार्ज लगेगा at the rate of 12% plus HAC इनके उपर applicable है at the rate of 4% कुछ और important case loss जो एस chapter से related है वो बता देता हूँ एक circular था circular number 6 2010, RRBs regional rural banks क्या इन्हें ATP का deduction मिलेगा circular number 6 2010 कहता है RRBs are not entitled to deduction under ATP, तो RRBs regional rural banks को cooperative का deduction नहीं मिलता, बताए यह multi-purpose cooperative society, जो multiple चीज़ों में engaged, might be letting off go down में भी engaged है, और you know, credit to members में भी engaged है multi-purpose cooperative society, क्या ATP का deduction मिलेगा, yes ATP का deduction मिलेगा, point number 5 पढ़िएगा, point number 4 पढ़िएगा, multi-purpose cooperative society are engaged in deduction under section ATP, अब एक important point में बूलने जारा हूँ, again important यहने chapter का second important point, पहला important point था हूँ, 194 A से related दूसरा important point बुलने जारा हूँ मान लिजे, one of the cooperative society is engaged in profit link deductions जो deduction chapter 6 A part C में लिखे है, 80 IA to 80 RRB वाले, right, मान लिजे one of the cooperative society is eligible for 80 IA or IB, right can this cooperative society claimed ATP, मुझे जल्दी बताईए, can this cooperative society claim ATP, हाँ या न, यह देखिये, ATP third point, where the assessi is also entitled to deduction under 80 IA, IB, deduction under 80 P, shall be allowed with reference to such profit and gains, as reduced by deduction allowed under those section, जिसका मतलब यह है कि अगर 80 IA, IB, ICID याने profit link deductions उनको मिल चुके है, उन activities के कारण, तो वो deduction लेने के बाद अगर कोई income बच जाती होगी, उस income पे ATP आ सकता है, छोटा सा example, मान लिजे, infrastructure facility के अंदर में 2017 से पहले IV कोई cooperative society है, और वेसी बात है, वो 80 IA, IB, ICID के अंदर में जहां पे भी provided है, वहां पे वो deduction claim कर लेगी, पर उसमें से अगर कोई amount FD में रखा तो और interest आया, दूसरी cooperative society से, अब ये तो 80 IA में cover नहीं हो सकता, 80 IA, IB में cover नहीं हो सकता, क्योंकि 80 IA, IB में तो profits from those activity covered था, अब जो interest आया, दूसरे cooperative society में FD रखके, ये interest तो 80 P से मिलेगा ना, तो जितने वच्चे कह रहे हैं, नहीं, आप अपना जवाब सुधारी है, ये सीधा सीधा एक्जामपल याद रखी है, मान लिजे, कोई cooperative infrastructure facility के अंदर अंगेज है, 80 IA, IB, ICID में आपने deduction ले लिया, पर जितनी income आपने कमाई, उससे आपने दूसरे cooperative society में FD रखी, उससे interest आया, अब ये interest तो आपको मिलना चीधे, ये चीज़ है, हैंड लोग के अंदर में, और उसके बाद लोग के अंदर में, ये point provide कर दिया गया, ये point provide कर दिया गया, where the assess is also entitled to 80 IA, IB deduction, 80 IA, IB deduction, 80 P shall be allowed with reference to such profit and gains, as reduced by deduction allowed, मतलब आप 80 IA, IB, IC में जो deduction लेते हैं, आप बिंदास लीजे, उसके अलावा ये deduction आपको 80 P का हम जरूर दे देंगे, बिंदास कोई problem नहीं है, right, मान लीजे, आपने अभी नीचे देखा, multi-purpose cooperative society को 80 P मिलता है, so you know, multi-purpose cooperative society है, जो 80 IA, IB वाले deductions भी claim करती है, plus letting off of go down भी करती है, multi-purpose हो गया, multi-purpose को 80 P मिलेगा, अब जो 80 IA, IB वाला business है, उसमें आप 80 IA, IB claim कर लोगे, जो letting off go down से आने वाली income हो, उसको तो 80 P के अंदर में benefit दोगे नहीं दोगे, hence, अगर आपने 80 IA, IB claim किया है, आप 80 P भी साथ में claim कर सकते, only for that amount which is not covered by 80 IA, IB. अच्छा जी, एक बहुत important सवाल उड़ा, तोदगर cooperative society supreme court judgment था, यह supreme court judgment आपके साथ discuss कर लेता हूँ, ज्यान दे सुनिएगा, interest income, मान लिजे cooperative society के पास कोई surplus money है, यह money वो क्या करते हैं, deposit कर देते हैं, बताइए, इस से आने वाला income कौन सा होगा, obviously बात है, IFOS and not PGVP, वैसे भी interest income specifically 562 के अंदर में दिया गया है, तो 562 के अंदर में इसकी taxability जरूर आएगी, एक और सवाल उठा, कि जो cooperative society cold storage provide कर रही है, क्या cold storage जो provide कर रही है, यह इसको ATP का reduction मिलेगा क्या, जब आप letting out of go downs कर रहे हैं, letting out का business आप cover कर रहे हैं, so letting out of cold storage are also the part of ATP, so कोई cooperative society अगर cold storage let out कर रही है, उससे को income कमा रही है, तो ATP का benefit उसको जरूर मिलेगा, then sir, so sum up कर देते हैं, फटा फट, या तो ये person की definition में, या तो ये AOP BY में आएगी, लेकिन उसका taxation जो होगा, वो 40 BA के इसाप से नहीं होगा, इसके लिए अलग tax rate दिया गया है, पहले 10,000 पे 10%, दूसरे 10,000 पे 20%, balance के उपर 30%, इनका बेक करोड के उपर गई, तो 12% का सचाज लगेगा, plus says mandatory लगना ही लगना है, अच्छा जी sir, cooperative society की जो benefit है, वो ATP के अंदर में exempt है, अगर कोई ATP के अंदर में deduction नहीं ले रहा है, तो उसको एक standard deduction दिया गया है, consumer cooperative होगा, तो 1,00,000 तक का, ATP क्लेम कर सकता है, right, cooperative society का मतलब 2,19 के अंदर में लिखा है, जो कहता है, कोई भी cooperative society जो रिजिस्टर है, cooperative society act, 19,20 के अंदर या any other law के अंदर में, और 100% deductions cooperative society के allowed है, so technically, इसके उपर questions आये वे हैं, मैं आपको बता दू, ये questions आपके module में भी है, ये questions आपके module में भी है, assessment of various entities देखिएगा, मैं जो लोग आज पहली बार ये देख रहे होंगे, मैं उनको बता दू, हम लोग revision कर रहे हैं, हमने taxation of partnership कर लिया, taxation of EOPBY कर लिया, PGBP revision हम लोगों ने कर लिया, taxation of आज cooperative भी कर लिया हम लोगोंने, अगर यही business, करेके जाना, right, चलिए sir, इसके अलावा, maximum income तो exempt ही है, तो अपने को इत्ता अधा तेंचन लेनी की ज़रूद पड़ती नहीं, और मैं आपको बता दू, cooperative society के bylaws ही इस तरीके से frame के जाते हैं, कि उनकी maximum income क्या हो जाए, exempt हो जाए, मैं 5-10 मिनट मैं कोई queries होगी, तो प्लीज आप queries बेज़िए, मैं queries ले रहा हूँ, और अब मैं कल कोई और एक topic उठाता हूँ, जो अच्छा भी हो, और मज़ा भी आए आपको, ये topic मैं उठाता हूँ, ताकि हम उसे क्या कर सके, detail में पढ़ सके, तो आपकी कोई queries होगी, तो प्लीज आप मुझे queries बेज़ दीजे, फटा फट, तो मैं उस queries को solve कर लेता हूँ, दो अब स्पेशल सीरीज, Vsmart Academy, रोज कुछ ना कुछ अपलोड कर रहा है, Vsmart Academy के YouTube चैनल के साथ आप रही है, वो रोज कुछ ना कुछ अपलोड कर रहा है, और, yes, जिछे final के November का PD लेना चाहते हैं, बंदास आप ले सकते हो, उसका हो चुकी है, Finance Act 19 आप लोग को applicable है, Finance Act 20 नहीं, तो, yes, आप वो cover कर सकते हैं, any student, any kind of doubt, please ask, is this for CA final or enter, others, this is only for final, not for enter, should we start question session, I don't know, आपने क्या पूचा है, Krishnan, Trust, Sonali ji, Trust का income, Trust का taxation, बिलकुल, अलग से आता है, जिसको हम कहते है, Taxation of Charitable Trust, जिसका income, 11 and 12 के अंदर में, exempt होता है, वो अलग विशे है, वो इसके अंदर में, नहीं आता है, ATG और ATGGA का deduction मिलेगा क्या, एक सवाल पूचा गया, ATG और ATGGA का deduction मिलेगा क्या, maximum case में होता ऐसा है, कि cooperative society के 100% deductions, यहीं मिल जाते हैं, तो जितना PGVP होता है, या जितना भी आपका, यह available होता है, वो सब कुछ यहीं से मिल जाता है, deduction, तो profit बचता नहीं है, पड़ इसके अलावा अगर कोई profit बचता है, तो आप definitely उसके अंदर में claim कर लीजे, ATG तो definitely claim हो सकता है, कोई problem नहीं है, बट आपको यह देखने को नहीं मिलेगा, international tax शुरू करो, ठीक है, MAT और EMT कैसे याद रखे, हम इसके ऊपर एक separate revision video ला रहे है, MAT AMT के ऊपर, मैं एक video लेकर का रहा हूँ, MAT OR EMT revision के ऊपर, हम उसके अंदर देख लेंगे, इसको याद कैसे रखना है, बट आप याद मत रखे, MAT OR EMT, MAT AMT दुनिया का सबसे easy topic है, Sir, Housing Cooperative Society और इसमें क्या difference है, Housing Cooperative Society भी अपना deduct benefit इसमें से ही लेती है, पर मैं आपको एक model समझाता हूँ, Housing Cooperative Society जो income है, that is just collection of money, that is just contribution, cooperative society को income का इस होता है, मैं आपको बताता हूँ, Housing Cooperative Society, member जो contribute कर रहा है, that is contribution and not income, आप ये बात समझे पहले, मान लीजे, cooperative society है, जिसके भी डाउट होँगे, यो दो मिनिट रोख देना, पहले पॉइंट समझे लेना, cooperative society में जो members हर महिने, contribute कर रहा है, जिसे हम लोग कहते हैं, maintenance, that is a contribution, that is not an income, पहले आप ये समझे, contribution is not an income, अब इस contribution से उनने कुछ खर्चे किये, इसके बाद कोई पैसा आया, वो उसने deposit कर दिया, उसके उपर interest आया, that is income, cooperative से आया होगा, ATP में deduction मिल जाएगा, cooperative से नहीं आया होगा, taxability में आ जाएगा, फिर standard deduction, पचासजार एक लाग तक का, तो मिल नहीं है, depending upon cooperative, since consumer नहीं होगा, तो पचासजार तक का होगा, mat provision, yes मैं revise कर रहा हूँ, CMA final के extra topic, वो इसी के साथ साथ covered है, आपको कोई specific अलग नहीं है, कल मैं क्या topic revise कर आऊँगा, ये मैं telegram के उपर डाल दूँगा, telegram से आपको पता चल जाएगा, कल topic क्या आने वाला है, PGBP पढ़के मदा आया, thank you so much सार्थक, please आपके कोई doubts है, तो फटा फट भीजिए, CMA final के बारे में बाता चुका, आपको extra topic जो है, वो कुछ अलग से नहीं है, जित्ते final में है, उत्ते आपको है, अगर कुछ होंगे, मैं तो मैं अलग से करवादूँगा, don't worry, Sir, how do credit giving cooperative society in real life, डिब्या मैं आपका सवाल नहीं समझा, how do credit giving societies cooperative in real life, मुझे आपका सवाल नहीं समझा, प्लीज elaborate more, questionnaire का बिटा आपको telegram पे मिल जाएगा, don't worry, और कोई, Christian and Federal cooperative society and consumer cooperative society, अब मैं जशे आपको बात बता था, consumer cooperative society क्या होती है, कई बार ऐसा होता है कि, कुछ जो residential societies है, residential societies है, यह क्या करती है, यह consumer cooperative का भी काम करती है, मैं आपको बताता हूँ होता कैसा है, मान लिजए, अब जैसे अगर मैं मेरी building लूँ, तो मेरी building के अंदर में क्या करते है, हम सारे family वाले whatsapp group बनावा है, और हमारी society भी है, सारे members को अब जैसे, गर्मियों का season आ रहा है, आम की पेटी चाहिए, अब हर एक घर जाएगा, हर एक घर क्या करता है, अलग से आम की पेटी लेने जाएगा, might भी वो इत्ता अच्छे से क्या कर सके, बार्गेन ना कर सके, उस case में क्या करता है, हमारे जो chairman ने, society के chairman ने, वो क्या करते है, सभी लोगों से पूछते है, कि किन किन लोगों को क्या चाहिए, cooperative, मतलब हम लोग आम की पेटी लाने वाले है, किस घर को कितनी चाहिए, और साथ-साथ में एक message भी आता है, कि जो भी bargain होगा, इसका एक 10 रुपे, 50 रुपे, 100 रुपे, whatsoever, ये cooperative society के common collective collections में जाएगा, to which सारे society वाले agree करते है, क्योंकि उनको door step delivery मिलती है, ऐसा कोई cooperative अगर कोई work कर रहा है, we call it as a consumer cooperative society, जहाँ पर collectively buy किया जाता है, consumable goods, और वो अपने member को provide कर देते हैं, which is a consumer cooperative society, इस तरीके से work करती है, international taxation, yes, मैं international taxation पर ला दूँगा, don't worry, mat का rate क्या है, आप पूच रहा है, mat का सवाल आप मुझसे यहाँ पूच रहे हैं, but still, मैं आपको बता देता हूँ, mat care rate जो किये गए है, वो 15% किये गए हैं, हर तरह की company के लिए, assessment, proceeding, yes, audit compulsory है क्या, मैं आपको बता दू, audit की requirement separately, आपको यहाँ पर नहीं दी भी है, provisions के अंदर में, but cooperative society act के साब से, cooperative audit mandatory है, cooperative society act के साब से, और अगर आप यहाँ देखेंगे, तो यहाँ पर जब due date of filing return की बात आती है, तो वहाँ पर clear cut रिखा है, अगर आपको audit कोई भी law के अंदर mandatory है, तो आपका जो return बनने की date है, वो September हो जाती है, और कोई, cooperative is related आपके कुछ questions, capital gain का revision, अब मैं देखो, यही नहीं समझ पा रहा हूँ कि, आपको international लूँ, assessment लूँ या capital gain लूँ, क्योंकि सब अलग-अलग बात कर रहे है, federal cooperative, कई cooperative society मिल करके, federation मनाते हैं, we many times call it as a federal cooperative society, पर federal के bylaws कुछ अलग होते हैं, जो cooperative society act के अंदर दिये हैं, जैसे BCAS के federal cooperative के bylaws कुछ अलग है, तो वो conditions अगर आती है, तो आप federal by cooperative society classification कर सकते हैं, cooperative society जो credit देती है, अपने members को, how they exactly works, मैं आपको बताता हूँ, cooperative society जो fund collect करती है, member से, cooperative society अपने members से fund collect करती है, किसी ना किसी member को, क्या चाहिए होता है, loan चाहिए होता है, या फिर कोई नया person आता है, loan लेने के लिए, सबसे पहले उसे member बनाया जाता है, cooperative का जो fund है, own capital है, corpus fund है, उसमें से उसे loan दिया जाता है, और उसमें से interest कमाया जाता है, जो interest आता है, वो interest cooperative societies के बीच में, members को दे दिया जाता है, that's how they work, capital gain का revision लो पहले, जी, प्रनाली और मेहुल जी, हम लोग definitely इस चीज को ध्यान रखेंगे, सर अपना YouTube का time schedule क्या है, रोहित जी मैं almost 10 बजे आ रहा हूँ, और जब भी आने वाला होता हूँ, मैं पहले टेलिग्राम पे डाल देता हूँ, तो जितने बच्चे ये revision देख रहे हैं, प्लीज टेलिग्राम में रूप जोईन कर लेना, वीडियो डिस्क्रिप्शन में लिंक प्रोवाइडेड होगा, लिंक से जोईन कर लेना, इंस्टा, सर, इंस्टा आप मुझसे connect हो जाईए, पर मैं इंस्टा पे कोई reply नहीं देता, आपको कुछ reply भी चाहिए, या आपको कोई queries है, this is my number, आप इसके उपर मुझे WhatsApp कर दीजे, मैं आपके doubt जरूर देखूँगा, और possible हुआ, तो मैं जल्दी से जल्दी reply करने की कोशिश करूँगा, आप इंस्टा पे मुझसे connect हो जाईए, पर doubt महां पे मत रेज कीजे, international tax, okay, I'll look into it, no, it is out of interest earned from members, it is out of interest earned from members, loan पे जो interest आप दे रहे हैं, वो आपके लिए expenses हुआ ना, income कैसे हुआ, तो जो expenses है, उसका तो वैसे भी deduction PGPP में से मिल नहीं है, जो telegram में member नहीं है, प्लीज जोईन हो जाओ telegram पे, अगर आपको thank you बोलना भी है, आपको अगर थांक्यू बोलना भी है, तो प्लीज विशाल बत्तर सर को, या तो वी स्मार्ट अकाडमी को बोलना चीए, मैं सिर्फ एक माध्य मूँ जो आपके help कर रहा हूँ, और कुछ नहीं, इसके लावा कोई queries होगी, तो प्लीज आप मुझे यहाँ पर भीज दीजेगा, आपको यह cooperative society का taxation पसेशन पर अगर, मतलब आपके जो दोस्त होंगे, CA final के आपको पसंद आया होगा, तो उन्हें भी भीज दीजे, जो book से भी पढ़ रहा होंगे, फटा-फट उनका recall हो जाएगा, और उनका at least एक topic देखना हो जाएगा, अपने दोस्तों को बता दीजेगा, since आपने तो live में देखा है, वो लोग इसे fast forward करके भी देख सकते हैं, then, okay sir, thank you so much for this, thank you so much for attending this session, मैं आपसे कल मिलता हूँ, वापस से कोई और final का topic उठाते हैं, final का कोई ना कोई और revision करते हैं, फटा-फट तो मिलता हूँ आप से, bye and take care, thank you so much.